मेले फ्रेंट्स आप लोग कैसे हैं मेरे न्यू लोग में आप लोग का स्वागत है तो आज में बताने वाली हो आपको देश के बाड़े में तो आप लोग सावेत्री बाय फुलेजी का विवा दस साल में ही हो गया था और दस साल में हुआ था उनका विवा उनके पती ने सावेत्री बाय फुले जी को बहुत पढ़ाया लिखाया बुद्धी मान बनाया और सावेत्री बाय जी को बुद्धी हो गए कि हां मुझे पढ़ाना है लड़कियों को ठान लिया था उन्हें कि मुझे लड़कियों को प पढ़ाना है! सडित्री बाइक फुले जीन अपने पती से बोला कि मैं लड कीएं को पढ़ाऊंगी! लग अगल ऑना कुर्प दिया, नहीं यहां के लोग पढ़णे नहीं देंगे, यहां के लोग लड कीएं को नीच मानते हैं! MAJD SAV dragاف yaş नोन multiculturalism कोई भी किमत पर सवित्री बैफुले जी ने खेत के पीछे एक स्कूल खोला और रड़कियों को पढ़ाया बुद्धी मान बनाया पता है बोना हाँ डेली जाती थी स्कूल पढ़ाने तो वहां के लोग राजा महराजा उनपर गोबर फेकते थें गंदे नाली के पानी फेकत सवित्री बैफुले जी बिचारी डेली पढ़ाने जाती थी हार नहीं मानती थी इस्ट्रा डेली कपड़े लेके जाती थी कि गंदे कपड़ में तो नहीं पढ़ाएगी तो इसलिए डेली कपड़े लेके जाती थी वहां चेंज करकर डेली पढ़ाती थी सोचिए दोस्तो सावेतरी बैफुलेजी ने कितना मेहनत किया लड़कियों को पढ़ाने किये सोचिए वो होती है लड़किया और अभी भी कोई-कोई लड़के लोग लड़कियों को उच नीच मानते हैं कि लड़कियां पैर की जूती है मगर ये बात को मैं गलत मानती हूँ ऐसा नहीं है लड़की लड़का एक है एक समान मांगी मानगें समझे दोस्तों तो दोस्तों आप लोग को मेरा व्लोग कैसा लगा तो कॉमेंट में जैहिन जरूर लिखिएगा और ये बात सच है दोस्तों आप लोग इसे लाइक कॉमेंट सेर करिएगा अपने दोस्त के साथ बाई बाई दोस्तो जाए हिन जाए भारग